बुलू स्री कृष्ण कनहिया लाल की, सत्गुरु महराज की, स्री प्राणिनाथ प्यारे की, महरानी बाई जुराज की, महराज छत्र साल की, स्वामी स्री लाल दाजी महराज की, दिनो पुरी धाम की, समस्त सुन्दर साथ की, प्रथम लागों दों चर्ण को, धनिये न छुड़ायो छिन लांक तले लालेडिया, मेरे जीव के यही जीवन, इन पाओं तले पड़े रहूं, धनी नजर खोलो वातुन, पलनवालों निरखों नेत्रे, मेरे जीव के यही जीवन, प्यारे मेरे प्राण के, मोहे पल छोड़ो जिन, मैं पाओं महर महबूब के, मेरे जीव के यही जीवन, मेरे जीव के यही जीवन, बुलू स्रीशत गुरु महराज की, स्री प्राणनाथ प्यारे की, महमती कहे शुनो साथ जी, ये पहर एक की बिरत, जो होत है ता उपर, सोए बताओं जुगत, सोए बताओं जुगत, अब कहूं दुशरे पहर की, सेवा साथ कीजेह, जिन भांत जो होत है, हाक महरा उतरीह, हाक महरा उतरीह, अब कहूं दुशरे पहर की, अक्सिरातित परब्रम्ह परमात्मा, धाम धने स्रिराज्जिके अस्रीम अनुकंपा के द्वारा, स्रिक्रिष्न प्रणामी धर्मा निजानंद संप्रदाय अंतर्गत, यह स्रावन महिना में, एक महिना ब्यापी बितक्सर्चा प्रसंग का, आज हम तिश्वा दिवस के पावन बैठक में उपस्तीत हुए हैं, उपस्तीत सत्धर्मप्रान धर्मशिर्वनी शुन्दर साथ जी को, सप्रेम प्रणाम करते हुए, बितक्सर्चा के प्रसंग को हम आगे बढ़ाने जा रहे हैं, अक्सिरातित परव्रम्ह परमात्ना धाम धनी स्रिराज्जी की यह दिब्बे लिला, परम्धाम की महाकारन लिला के प्रसंग से, स्रिष्टि के अंदर के लिला में ब्रज मंदल के लिला रास मंदल के लिला होते हुए यह जागनी के ब्रह्मान्ड में निजानन दाशारिय सत्गुरु स्रिदेव चंदर जी महराज के लिला उसके पसाथ फिर महामती प्राणिनाथ जी के लिला और साहत में ब्रह्म सुरिष्टियों की लिला ये सारे प्रसंग हम भीतक चरशा के माध्यम से स्रवन करते करते स्ट्रेपाज पद्वावति पुरिधाम की भीतक जेश प्रसंग में अस्ट प्रहर की लिला की विशय में कल हम स्रवन कर रहे थे तो लालदाजी महराज ने यह अस्ट प्रहर लिला वर्रन करने से पहले मंगलाचरन का प्रकरन रखा तो ये मंगलाचरन का भाव क्या है और ये शेवा की प्रतिविशेश शुरूप का पहचान होना होता है तो इन भावों के उपर चर्चा करते हुए कल हमने प्रत्वम प्रहर के लिला के उपर साराम सुरूप में चर्चा किया महमती प्राणिनात जी शुर्य उदय के समय में अपनी सुक्षे जिया पलंग से उठते हैं सेवा के सुन्दर साथ सेवा में हजीर होते हैं प्राणिनात जी को सुन्दर सिंगार से सजाते हैं फिर प्राणिनात जी हरवंश के घर में पधारते हैं कुछ समय वहाँ पर रहने के पसाथ फिर वापस आते हैं फिर वहाँ से मानी के घर में पधारते हैं और वहाँ से भी वापस आने पर एक प्रहर का समय बेतित होता है अब नौ बजे का समय हुआ तो ये प्रसंग हम कल सरवन कर रहे थे तो आज का हमारा प्रसंग दुसरा प्र फारंब हुने जा रहा है तो लाँदाशी महराज हिहा करते हैं आब कहों दूरे पहर की शिवा साथ की जेह जिन भात जो होता है हक महेर उतरी हाँ अब दूरे पहर के समय में जो कुछ भी सिवाएं होती है और स्रिराज्जी की क्रीपा के द्वारा जो भी लिला हुई अब मैं उस लिला को यहां वर्रन करने जा रहा हूँ लाल लह जी महराज इस तरह से कहते हैं तो दुश्तरा प्रहर का समया है नौ बजे से ले करके बार बजे तक अब ये नौ से बार बजे तक विशेश करके नौ बजे से चर्चा प्रारंब होती है और ये नौ बजे से चर्चा प्रारंब करके सबा ग्यार बजे का समय तक ये चर्चा होती है और जब दो घड़ी का समय बांकी रहता है यहाँ दुसरे प्रहर के फिर धाम दिनी स्वरुप की रसुई आरोगने की लिला होती है तो रशुई आरोगने से पहले जिलना लिला भी होती है फिर उसके बाद रशुई आरोगने की लिला जैसे रशुई आरोगने की लिला पुरी होती है बारवजे का समय यानि की दुसरे प्रहर का समय भी पुरी होती है ये तो मैंने साराम सुरुप में बताया इसका और कुछ चर्चा तो हम करेंगे तो कल ही मैं ये अश्टप्रहर की लिला की भुमिका की प्रसंगा में और प्रथम प्रहर की लिला की साराम सवर्रन करते हुए ही कह रहा था पद्वावती पुरिधाम के अस्टप्रहर लिला को समझने के लिए साथ में हमें परमधाम के अस्टप्रहर लिला को भी चिंतन करनी होगी तो ये दुसरे प्रहर के समय में परमधाम में क्या लिला होती है फिर पद्वावती पुरिधाम में क्या लिला होती है और दोनों के बिश में आपशी सनमंद क्या है इसको हमें देखना होगा तो हम जराशा परम्धाम की लिला को भी चिंतन करें यह दुसरे प्रहर के समय में जैसे ही तिस्री भौम की निरत लिला नो बजे के समय में पूरी हुई तो अब दुसरी प्रहर का समय प्रारम्ब हुआ श्रेडाज जी महराज तीसरे भोम के ज़रोखा के उत्तरा वेमुक waktu सिंगासन में ही बिराजते रहते हैं श्यामजी महराणी भी वहीं पर सिंगासन में बिराजमान है कई सखियां स्रीराज्य के इर्द गिर्दा में बैठे हुए हैं और कई सखियां उधर पानों की बिडिया बना रहे हैं रस्वई के बारी वाले जुजुत्था है प्रथम्भों में रस्वई बनाते रहते हैं तो ये लिला चलती रहती है और साड़े दस बजे के समय तक यानि की डेड़ प्रहर दिन बेतित हो जाने तक में पानों की बिड़ा बनाने वाले सखियां भी पान का बिड़ा बना करके नीलो न पीलो मंदीर में ला करके वो पान सजा करके रखते हैं फिर ये स्खियावी स्री राज जी श्यामाजी के पास में आकर के विराजते हैं, तो इस समय में धामधनी स्री राज जी क्या करते हैं, तो प्राणिनाथ जी ने कहा, नौ बजे से आगे की लिलामें, स्री राज बैठे बाता करे, स्री श्यामाजी चित्त धरे, सैया अरस पर सकरे हास लेवे धनी जी को बिवीद बिलास देखें यहां पर सब्धाया स्रिडाज बैठे बाता करें धामधनी स्रिडाज जी महराज अपने जुआन से प्रेम भरी मिठी मिठी बातें करते हैं स्रिश्यामाजी चित्त धरे स्रिडाज जी के बचनों को चित्त में धारन करते हैं और यह लिला चलते चलते डेड़ प्रहर दिन बेत जाने तक में पानों के बिड़े बनाने वाले स्खियों का प्रसंग भी यहां पर जोड़ दिया देड़ प्रहर चड़ते दिन बीडी वाली सवन बीडियों की छाव लेकर धरी पलंग तले चोगी पर करके तो ये से समय वे धामधनी मिठी मिठी बातें कर रहे हैं और वो जो शखियां है शखियां क्या कर रहे हैं शखियां अरस परस करे हास लेवे धनी जी को बिवीद विलास ताम धनी के साथ में बिवीद प्रकार के अनंद विलास ले रही है घड़ी दो एक तापर भई लाडवाई आये यों कही श्री धनी जी के आग्या पाऊं तो या समय रश्वी ले आऊं तो डेड़ प्रहर दिन बीत जाने पर फिर दो घड़ी समय बेतिद हुआ तो डेड़ प्रहर में दो घड़ी बीतने का अर्था सवा ग्यार बजे का समय हुआ तो देखिए नौ बजे से लेकर के सवा ग्यार बजे तक धाम धनी स्रिडाज जी महराज अपनी जुआन से मिठी मिठी बाते करते रहते हैं श्यामा जी महरानी उसको स्रवन करके चित्त में धारन कर रहे हैं शखियां भी आसपास में बैठ करके आनंद ले रही है तो ये सवा ग्यार बजे तक की परमधाम की लिला है सवा ग्यार बजने के बाद लाडवाई आकर के धाम धनी स्रिडाज जी से अरजी करते हैं कि स्री धनी जी के आग्या पाओं तो या समय रश्वी ले आओं हे धाम धनी जी आप अगर आग्या देंगे तो अब रश्वी लिला को प्रारंब करें स्री धनी जी आग्या करते हैं अब सवा ग्यार बजे के समय से रश्वी लिला प्रारंब होती है तो प्रथम भौम से सारे रश्वी के सामागरी शाक पान बेंजन सखियां तिस्री भौम में ले जा करके धाम धनी स्री राज जी को प्रेम और भाव के साथ में रश्वी आर देते हैं आप लोग भी चले जाओ प्रथम भौम में और रशुई आरोग करके आओ सैया तले आरोग न गईया आरोग आये पान बिड़ी लईया सैया भी प्रथम भौम में जाकरके रशुई आरोग करके तिसरी भौम में आते हैं पानों की बिड़ा लेते हैं तो बारवजे का समय होता है इस तरह से परमधाम में दुसरी प्रहर के समय में ये लिला होती है तो कुल मिला करके यहां नौ वजे से सवा ग्यार वजे तक का समय धामदनी प्रेम भरी मिठी मिठी बातें करते हैं सबा 11 वजे से लेकर के 12 वजे के समय के बीच में रश्वय आरोगनी की लिला होती है ये परम्धाम की लिला है आप देखिए ठीक इसी समय में पद्वावती पुरी धाम में क्या लिला होती है तो कहा न या दुसरी प्रहर का जैसे समय हुआ तो दुसरी प्रहर का समय अब चर सा्थ ृति है तो परम्धाम में रजी महराज चर्च स्रीराज वैठ्ठे बाता करें नौ वज करनेılar वुन जने तक परम दम द शुरू को रूप प् girdhut रिपास्वक दुमें नौ वजच शर्चा प्रारंब करते हैं और इवी लिला चलती है ठीक saat 11 बज परमधाम में भी रज्जी माराज 9 से 11 वज तक अपनी मुखारविंद से मिठी मिठी बातें करना और पद्वावती पुरी धाम में भी प्राणिनात जी 9 वज शे ले करके 11 वज तक ये चर्चा करना तो एकी समय में एकी लिला हो रही है न जैसे 11 वज का समय हुआ तो परमध पुरी धाम में भी सबा 11 वज शे के समय में प्राणिनात जी के समक्षे में आकर के रस्वई के लिए अरजी करते हैं उसके बाद प्राणिनात जी इसनान करते हैं उसके बाद रस्वई आरोगते हैं तो ठीक 12 वज तक में रस्वई आरोगने के लिला भी पूरी होती है तो ये दोनों लिला को हमें चिंतन करनी होगी और हम जहां जिस अवस्था में भी रहे जहां भी रहे ये परम्धाम की लिला को चिंतन करते हुए पद्वावती पुरिधाम की लिला को चिंतन करते हुए अपने रिदय में ही वो लिला की सुख कौनु भाव करना होता है प्रणिनात जी ने कहान नेश दिन रंग महल में जित साथ श्यामाजी श्याम याद करो सुख सव अंगों जो करते थे आठों जाम परमधाम में स्रिराज जी महराज स्यामाजी महरानी के साथ में हम बारह जार आत्माएं वो अश्ट प्रहर के लिला में किस तरह से शुख लेते थे किस तरह से आनंदीत होते थे वो सारे सुख को यहां से रिदय अंतर्शकरन में अनुभाव करो इस तरह से प्राणिनाथ जी बानी के माद्यम से कहते हैं तो आब दुसरी प्रहर के लिला जब चर्चा का समय प्रारंब हुआ तो यहां लालदह जी महराज कहते हैं दो बाजू पलंग के बैठत लाल किशब दास फुर्मान हदिशा पढ़न की राज रिजाव नास जैस ही नौ बजे का समय हुआ अब धामधनी स्री प्राणिनात जी के अगल वगल दोनों तरफ लालदह जी महराज और केशब दास जी एक तरफ भागवद गरंथ को ले करके एक तरफ कुरान गरंथ को ले करके बैठते हैं और इन गरंथों के जो शब्दों का उचारण करने लगते हैं आब महामती प्राणिनात जी इन बेद कतेव सारे गरंथों के साक्षि प्रमान देते हुए तारतम के रश को चर्चा के माध्यम से रश स्वादन कराते हैं शुन्दर सात को आत्माओं को तो आब चर्चा के विशय वस्तु के उपर चर्चा करते हुए यहां लालदह जी महराज कहते हैं तो इस समय में जब चर्चा होती है तो प्रणिनाह जी किस-किस विशय के उपर चर्चा करते हैं तो गीता भागवत उपनिशद कतेवों के इन रहश्यों के उपर खुलाशा करना और स्त्रिडाज के शुरूप का स्तिनगार का वर्नन करना क्यामत के साथ निशानों के विशय में खुलाशा करना इन सारे विशयों के उपर प्रणिनाथ जी चर्चा करते हैं तो यहां कहां भागवत गीता के रहस्य काड़ सुनावे राज हजुर हमेशा रहत है मिशल गुविंद जी इनकाज तो प्रणिनात जी भागवत गीता के रहस्य को खोल करके समझाते हैं तो जैशे हिंदु धर्म सास्तर के अंदर देखें चार बेद है चार उपवेद है अठारा पुर्यान है एक्षवाठ उपनिशद है इतिहास ग्रंथा आदी है ये संपूर्ण धर्म ग्रंथा बेदिव्यास जीने हिंदु समास के लिए प्रधान किया है अब इन सारी ग्रंथों के अंदर तो एक एक ग्रंथा के अंदर बहुत सारी ग्यान है परंतो इन सारी ग्यान का सार अगर देखना हो स्रीमद भागवत को ही शंपूर्ण सास्तर में निचोड अथवा सार माना है भागवत में बारह इसकंद है वो बारह इसकंद में से दसम इसकंद सार है दसम इसकंद में भी 90 अध्याय है उन 90 अध्यायों में से 35 अध्याय सार है जिस 35 अध्याय में स्रीकृष्ण जी की ब्रज लिला और रास लिला की विशह में ब्याख्या किया है तो ये 35 अध्याय में भी और सार हम देखें तो उसमें भी सार है पांच अध्याय जिस पांच अध्याय में रास लिला की वर्रन हुई है जिसे राष पंच अद्याय कहते हैं, तो ये राष पंच अद्याय है स्रिमद भागवत का सार है और इशी को ही पाँच प्राण के रूप में मानते हैं. जिस तरह से हमारा शरीर संचालन होने में पांच प्राण वायु है पान अपान ब्यान उदान समान करके ये पांच प्राण वायु के शक्रियता में ही हमारा यह जीवन अथावा शरीर संचालित है ठीक इसी तरह से भागवत के जो पांच ध्याय रास है रास पंच ध्याय इसको भागवत का पांच प्राण रूप माने जाते हैं कहने का अर्था सार्य भागवत ग्रंथ का सार ही यह रास पंच ध्याय है तो शंपूर्ण सास्त्र का सार हुआ स्रीमद भागवत में भी सार हुआ रास पंच ध्याय तो यह रास पंच ध्याय श्वयम परव्रम परमात्माने की वही लिला है परन्तु भागवत ग्रंथ में तो इसे लिला की रहश्य खुलाशा नहीं हुआ है शिदा शिदा साराम सरुप में राश लिला की वर्णन हुई है परन्तु महमती प्राणिनाथ जे आब बाणी के मैंध्यम से इसे राश लिला के उपर चिंतन करके परब्रम्ह परमात्म अक्षिरातित धामधनी स्रिडाज जी महराज ने अपने दिव्य ब्रह्मात्माओं के साथ में की हुई वस्तविक राश लिला के खुलासा करके उस लिला के चिंतन के द्वारा है आत्मा को वो ब्यहद यानिकी परम्हाम के अंदर प्रवेश करने के शुत्र बताते हैं ब्यहद बाणी के अंदर प्राणिनाथ जिने ये रास रात्री के प्रसंग ये रास लिला के अंदर की जो आंकणी है यहाँ पर एक सेर यानिकी मार प्रवेश करने का सुत्र मिलते हैं इस बात को प्रणिनात जीने खुलासा किया है और साथ में स्रीम्द भागवद गीता की वी रहस्ति प्रणिनात जी चर्शा के मैद्यम से खोल खोल करके समझाते हैं तो स्रिम्द भागवद गीता में 18 अध्याय है और 700 स्लोक है एक एक स्लोक के अंदर बहुत सारे ग्यान भरा पड़ा है क्योंकि स्रिम्द भागवद गीता तो स्वैम भगवान स्रिक्रिश्क नजी के मुखार विंद से उचारित ग्यान है प्राणिनात जी ने वो गीता जी के वी सार प्रसंग को पकड़ाया तो 18 अध्याय में से सार तत्तो को हम चिंतन करे पंद्रवी अध्याय जो पुरुश्वतम योग है ये स्रिम्द भागवद गीता का सार तत्तो है ये पुरुश्वतम योग के अंदर स्रिक्रिष्ण जी ने वो उत्तम पुरुश का ध्याम का लक्षबोध किया है कहते हैं यद गत्वान निवर्तंते तद्धाम परममम जिस ध्याम में जाने के बाद लोड़ करके वापस आना नहीं पड़ता है वो ध्याम ही मेरा ध्याम है करके गिता जी में स्रिक्रिष्ण जी ने कहा अब विचार करिए जिस ध्याम में जाकर के पुनाहा लोड़ करके आना नहीं पड़े वो ध्याम कौन सा ध्याम है स्वर्ग में जाकर के तो फिर से लोड़ करके आना पड़ेगा इस धाम में जाने के बाद लोड करके आना नहीं पड़ेगा, वो धाम है परमधाम, तो अक्षिरातित स्रीकृष्ण जी के आवेश सक्ति के द्वारा पंद्रवी अध्याय पुरुष्वतम योग में वो अक्षिरातित धाम का लक्षे बूद किया है, तो ये पुरुष्वत श्राष्टर प्रमान के माध्यम से एक परव्रम परमात्न सुरूप और उनकी लिला में ही चित्त वृत्ति को तटस्त करना ये श्राष्टर का सार है, ये ही निचोडत तो है, इन सारे रहश्यों को प्राणिनात जी खुलासा करते हैं, और साथ में छत्र साल जी महराज बैठत चर्चा में स्रवना देत सनेहसों नफा पावत खलक इनसे, जब छत्र साल जी महराज आकर के चर्चा में विराजते हैं, बहुत प्रेम और भाव के साथ में चर्चा स्रवन करते हैं, तो बाकी सवी सुन्दर साह जी को भी और ज्यादा फायदा मिलता है, तो इस तर बेड़कतेब की अनिधित सुख चैना इस तरह से बताया, धाम दनी सुरुप अपनी मुखार विण्दा से ऐसी प्रेम भरी बैन बचन के द्वारा चर्चा करते हैं, देशाख बेड़कतेब की बेद कतेवाँ का सक्षी देते हुए अतिहेत शुक चेन बहुत प्रेम से बहुत सुक और सेन के साथ में इस तरह से सरशा कर रहे हैं तार्तम के अंदर तो जागनि का सुक परम्धाम का प्रेम रस नहीं है फिर भी प्राणिनाथ जी ने बेद कतेवों के प्रमान देते हुए और अत्माओं के रिदाय को द्रिड कराने के लिए ये सारी बातों का खुलासा करते हैं प्राणिनाथ जी कहते हैं ना बिना पुरान प्रकास ना हो वही सास्त्र बिना कौन माने तो सास्त्र की प्रमान की द्वारा बात को सम्झाए तो शाव की रिदय के अंदर द्रडब श्वाश होगा इसलिए वेद कतेबों की प्रमान देती हुए चर्षा को स्रवन करा रहे है जावे श्तर शे चर्षा हो रही है शानमुखा स्रवना देता है मुरली धार बनाए ना आशन नेत्र डगमग ही रहे द्रिष्टे द्रिष्ट जुडाए देखिए मुरली धार जी की जो चर्चा स्रवन करने का जो ढंग है ना जब धामदनी चर्चा प्रारंब करते हैं मुरली धार बिलकुल सामने में बैड़ करके धामदनी के साथ में आँख मिला करके एक आग्र चित्त से चर्चा स्रवन करने लगते हैं वो आशन से एक बार भी शरीर को इधर उधर हिलाते नहीं है और नेत्र को भी धनी के नेत्र से इधर उधर हिलाते नहीं नेत्र में नेत्र मिला करके ऐसी एक आग्र चित्त से चर्चा को स्रवन करते हैं तो इस तरह से चर्चा स्रवन करने में यहां मुरली धर जी का नाम आया है तो प्राणिनात जी ये चर्चा की रस को और प्रवाहु मान करते जा रहे हैं और फिर चर्चा की प्रसंग में प्राणिनात जी परमधाम का वर्नन स्रिडाज जी का सोरूप शिनगार का वर्नन करके समझाते हैं कि 25 पक्षे परमधाम किस तरह से है और उसके एक एक पक्षे की जो वर्नन है और उसमें रंग महल के अंदर मुल मिलावा के बैठक में प्रियतम धामधनी स्रिडाज जी श्यामा जी किस तरह से भी राजे हुए है और स्रिडाज जी का सोरूप कैसे है स्रिडाज जी का सिनगार कैसे है श्यामा जी की सिनगार कैसे है ये सारे स्रूप सिनगार का वर्नन चर्शा के माध्यम से श्रवन कराते हैं जुगल सुरूब की सुरूब सिनगार का बर्नन करने से 25 बक्षे परमधाम का बर्नन करने से आत्माओं की रिदय के अंदर वो परमधाम की प्रति और भाव जागरित होता है और प्रीम प्रकड होता है आत्माओं के ऐसा महसुस होता है कि हम अविप्रियतम धाम दनी के साथ में परमधाम की सुख को ले रहे हैं परमधाम में ही ये अनंद को अनुभाव कर रहे हैं ऐसा महसुस होता है फिर आगे कहते हैं साथ निशान बड़े कहे होशी रोशन बखत क्यामत कहा अग्यारही सो के सो आए पहुंचे सरत साथ निशान जो क्यामत के है इस विशय में भी प्राणिनाथ जी चरसा करते हैं तो ये साथ निशान की जो खुलासा ये तो हमने पहले दिनों के प्रसंग नहीं ही चर्शा करके आए हैं तो एन सातों निशान की प्रसंग को खुलास करते हैं फिर चारों बशियत नामे का सोर पड़ा संसार आप दावत जाहिर करी हुजो खलक खवरदार रसुल महम्मद साहिव की समाधी जिसे बड़ी दरगाहा कहते हैं वहां से चार बशियत नामा की जो प्रसंग है सबकत गया बरकत गया इमान गया कुरान गया तो ये चार बशियत नामा की विशय वस्तों के उपर भी खुलासा करते हुए प्रणिनात जी चर्शा करते हैं इन सारे विशयों के उपर चर्शा हो रही है तो इस तरह से चलते चल अब दो घड़ी समय बांकी है मतलब सवाग्यार बजे का समय हुआ अब यहाँ पर लाल लही महराज कहते हैं दो घड़ी दो पहर में बांकी रही जब बाई हनवंत अरज करे थाल ल्यावन की तब जब सवाग्यार बजे का समय हुआ अब यह दूसरी प्रहर का दो घड़ी सम प्राणिनात जी अर्जी करते हैं कि है धामधनी प्राणिनात जी रश्वई का समय हुआ है अगर आप रश्वई के लिए आग्या देंगे तो अब रश्वई लिला को प्रारम्ब करें प्राणिनात जी चर्चा में ही मगन होते रहते हैं जब रश्वई के लिए आगर करते हैं तो प्राणिनात जी कहते हैं इस्टान के लिए जो शामागरी है वो धोती पोती तेल सब लेओ और सारी सामागरी तयार करने के बाद मुझे कहो जब सारा सामागरी तयार नहीं हुआ है तो मुझे फिर बीस में चर्चा क्यों भंग करा रहे हो इस तरह से कहते हैं तो सुन्दर साथ फिर अब धामधनी क इस्टान के लिए जो भी सामागरियां है सारे तयार करते है उसके बाद धामधनी अब चर्चा को बंद करके अब आसन से उठते हैं अब इस्टान के लिए पधारते हैं उठता राजा जिलनको बैठता चौकी उपर शक्या तेल लगावता चारों तरफों घेरा धामधनी वो चर्चा की आसन से उठकरके इस्टान के लिए चौकी के उपर बिरासते हैं अब इस्टान से पहले सुन्दरशात जिदामधनी को तेल लगाकर के शरीर को मरदन करते हैं तो इस तरह से तेल की शेवा मिने गुदावरी और गंगारामको कटोरी भर के ल्याव ही इनका इनका इनस्वा में विसराम, गोदावरी, गंगरा नाम के शुन्दरशाथ, काटोरी में तेल भर करके ले आते हैं और धामदनी को ये तेल लगाने की शेवा करते हैं, तो इस तरह से तेल मरदन के पसाथ फिर इस्नान की लिला होती है, ये इस्नान कराते समय एक लिला क्या होती है, तो यहां कहते हैं, घेर के ठाड़ी रहे, फेरत है गिर्दवाए, जाला, लोटा, ललीता पर सब कपड़े दिये भिगाए, शुन्दरशाथ, चारों तरफ से घेर करके लामदनी को इस्नान कराते रहते हैं, तो उस समय में लामदनी शुरुप प्राणिनात जी, ललीता को ऐ ऐसे ही पानी से भिगा देते हैं, तो यह ललीता कौन है, तो यही ललीता है, जो मेरता के बित्त के प्रसंगा में, राजाराम भाई के बेटी ललीता की विश्य में हमने चर्शा किया था, तब ही कहा था, महमती प्राणिनात जी जब पद्मावती पुरिधाम में YouTube और वह तो सरीर से वह से कुबजी है mechanics प्र 궁cky इस तरशी इसनान करते करते जल चिटकते हैं तो प्रपारी दिन इसतर से जल चिटकते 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 प्रणिन तजी कि कृपा के द्वारा ललीता दिन प्रती दिन सुधर होती जा रही है और तो चलते चलते ललिता शरीर से पूर्ण रूप से ठीक हो गई उनकी जो कुपजी पन से सुन्दरता प्रदान किया तो ललिता के नाम पर भी महामति प्राणिनात्य जिगे द्वारा एक प्रकरण बाणी कि रंतन ग्रंथा में अवत्रण हुआ है कि ललिता के भाव दाम दनी शरुप के प्रती कैसे रहे तो ये भाव से अवतरित वाणी में कहते हैं वारी रे वारी मेरे प्यारी वारी टोक टोक कर डारों में यातन उपर कुंज विहारी ये ललिता जो है धाम दनी शरुप के प्रती ऐसे कुरवान हो जाती है टोक टोक कर डारों में यातन में इस तन को अपने रिदाय को चित्त बृति को आत्मा को पूर्ड रुप से धाम दनी में समर्पीत कर देता हूँ ओपर कुंज भिहारी प्रियतम धाम दनी के चरणों में समर्पीत का भाव वेक्त करते हैं वो कहते हैं मुझंज जैसे काली कुमत कुच ऐसे कठीन कठोर वाली को भी धाम दनी ने क्रिपा करके ऐसे सहजता के साथ में पार उतार दिया तो सुन्दर सोरुप जुगल अधाहा मेहर है तो ललीता के नाम से यह भाव को जाहर किया कोट बेर ललीता कर वानी इस तरह से यह बाणी अवतरण हुए है तो यह ललीता के भावशे हैं तो इस तरह सुन्दर भावशे धाम दनी की इश्णान लिला हुई इश्णान के पसाथ फिर सुरिंगार करते हैं इस से इश्णान के समय में फिर बानी गायन करने वाले सुन्दर साथ बानी गायन कर रहे हैं। जैसे परमधाम में भी इस्नान करते समया, बानी गायन करते हुए मारा बाला जी, चलो जमना जल जीलिए 애से सबदों में रमते हुए इस्नान करते है न, तो पद्वावति पुरिधाम में भी प्राणिनात जी की ये इस्नान झिलना लिला हो रही है तो बाणी गायन करने वाले सुन्दरशाद बाणी गायन कर रहे हैं केशब दाश बाणी ले बाचत है समय इन लाल दाश कुरान की आयत करे रोशन तो इदर केशब दाश जी बाणी लेकर के बाच रहे हैं गायन कर रहे हैं और भी सुन्दर साथ बानी गाइन करने वाले गाइन कर रहे हैं। लाल्दाजी महराज उस समय में फिर कुरान के अर्था को खुलास कर रहे हैं। इस तरह से फिर पितांबर पहनावत लाल प्रेम दास महराज दो थुर में ओडावत है खास। फिर प्राणिनात जिको पितांबर पहनाते हैं। आव आशन में जाकर के बिराजते हैं। आव बाईजु महराणी स्वयं धामदनी स्री प्राणिनात जिके लिए रश्वई के थाली सजा करके लेके आते हैं। थाली बड़ी रूपे की आशाबाई बनाई कर हेता। धोए के रुमालसों पोची बाईजी अपने हाथों लेता। देखिए रूपे के यानिके ये चादी के थाली है। और आशाबाई इस थाली को धोगर के रुमाल से पूच करके साफ बनाया। आव बाईजु महराणी स्वयं अतिहेत से उस थाली में रश्वई को सजाते हैं। फिर कटोरी कंचन चादिये के दाशा धरे फीरते धोए पोचे रुमालसों वासते तरकारी के तो कटोरी भी वहाँ पर सजाया है पकवान सबजी बेंजन को रखने के लिए। आवरा राजभोग थाली में भरत हेत कर प्यारा और कटोरी सयन को कहे हुजो हुशियारा। राजजी को भोग धराने के लिए ये राजभोग इस तरह से थाली में सजाते हैं। शुन्दर ढंगशे सजाने के पस्ताद अब श्री बाईजी आवत आरोगाओने मध्यान्ना को ले थाली तुलशी राधा रुकमनी सैया घेर चली खुचाली बलो श्री प्याणिनात प्यारी की। ये मध्यान्न का समय दिन के दो पहर के समय में धामधनी स्री प्याणिनात जिको रस्वई आरोगाओने के लिए स्री बाईजी आवत आरोगाओने। बाईजू महरानी स्वेम आते हैं मद्यानन के समय ये दिन के मद्यानन के समय में और बाईजू महरानी के साथ में तुलसी, राधा, रुकमनी, नाम के सैयावी साथ में घेर करके चल रही है जब ये रशुई को लेकर के धामदनी की सेवा के लिए बाईजु महरानी पधारती है न उस समय में बाईजु महरानी के लिए भी सुन्दर साथ पाउड़ा बिशाते हैं श्री बाईजी के आगे पाउड़ा बिशावत करन गादी बिहारी दास धरे करे सेवा जान अपना इस तरह से पाउड़ा बिशाते हैं और फिर चार जनी सुन्दर साथ उपर चारों तरफ से वो चंद्वा लगा करके बुचलते हैं तो जैसे ही धामदनी के समक्षे में बहुत प्रेम और भाव के द्वारा धनी को यह रश्वी आरोगाते हैं जब धामदनी रश्वी आरोगते हैं तो बाईज्य महरानी बिल्कुल पास में सेवा में उपस्तित होती हैं हमेशा धीका बैठत स्री बाईजी सेवा में रूच के स्री राज मांगत कहवत स्री अच्छा लगे अधावा और उसको ग्रहन करने की इच्छा हो तो बहुत प्रेम भाव के साथ में उबस्तु को मांगते हैं तो फिर प्रेम से उसे बस्तु को प्रदान करते हैं इस तरह से धाम दनी की रश्वी आरोग निकलिला हो रही है तो रश्वी आरोगते समय यहां पर भाव क्या है देखिए पद्वावती पुरिधाम में प्राणिनात जी की रश्वी आरोगनी की लिला हो रही है लाल्ला जी महराज यहां एक भाव ऐसी गहीरी भाव को यहां चर्चा कर रहे हैं आरोगते प्रथम देता हैं बातन को प्रशाद जब आरोगते समय थावा यह आरोगनी के बाद अब सुन्दर साथ को प्रशाद वाड़ने के लिए प्रशाद देते हैं तो इदर प्राणिनात जी रश्वी आरोगते हैं तो उसी समय में राजराम हेतसों पावे इनकोश्वाद बलो स्री प्राणिनात प्यारे की देखिए राजराम भाई का नाम आया और कहा कि राजराम ये तसों पावे इनकोश्वाद प्राणिनात जी रश्वी आरोगते हैं तो वहां मेरता में राजराम भाई को इसका स्वाद मिल जाता है तो देखिए ये कैसी अद्वेत भाव है कैसे प्रेम है तो इस तरह से सुन्दर ढंग से बहुत प्रेम और भाव के साथ में धाम दनी की रश्वी लिला हो रही है तो ये रश्वी आरोगते होये बीज़ में जल आरोगते हैं बाणी गयाइन करने वाले शुन्दर साथ बाणी गयाइन कर रहे हैं उसके पसाद फिर मया राम इता आवता ले चिप्पी में चने समारत सनेहसों स्रीराज आरोगे चुटकी से तो मया राम नाम की सुन्दर साथ वो चिप्पी में चने ले करके आते हैं तो फिर धामदनी थोड़ा सा उसको भी ले करके आरोगते हैं फिर वो सुन्दर साथ के लिए बाड़ देते हैं दूद ददी शिखरन स्री बाई जी आरोगाओत करहेता आरोग रहे पिछे बाटने को कवल देता दूद ददी ये बाई जुमहरानी प्राणिनात जी को आरोगने के लिए हजिर कराते हैं फिर वो भी प्राणिनात जी आरोकते हैं फिर सुन्दर साथ को प्रसाद माणने के लिए देते हैं ये शिवा लालबाई के देत प्रसाद स्री राजा वास्ते सब दुलहीन के और आवे सब के काजा तो लालबाई फिर साथ को प्रसाद माणते हैं तो इस तरह से धाम दनी स्र प्राणिनात जी की सुन्दर रश्वई लिला की प्रसंग यहां पर वर्णं किया है फिर कभी कभी यह रश्वई लिला की बीज में ही महराजत सत्रशाल जी आप पहुंचते हैं ना महराज आरोगाव ही अपने हाथ तंबोला स्री राज रीज के कहता है कोई नहीं सेवा इनतोला जब महराज शत्रशाल जी आप पहुंचते हैं तो धामधनी के रश्वई लिलापुरी होने के पसाद यह तंबोल आरोगाते हैं अपने हाथ से जब शत्रशाल जी अपने हाथ से धनी को तंबोल आरोगाते हैं तो धामधनी स्वरुप राणिनात जी कहते हैं इसके समान सुख तो दुश्रा कुछ है ही ही नहीं इस तरह से उप्रसन होते हैं आरोगत अनंदसों बाते करत बनाए सेज समारी पौड़न की सखिया सेवन को इताए अब इस तरह से धामधनी आरोग रहे हैं तो उसी समय में फिर उस तरफ सुन्दर साहजे धामधनी के अब सेज्या को समारने लगे मिलाने लगे क्योंकि अब ये रश्वी लिला पूरी होते ही बार बजने वाला है और तीसरी प्रहर का समय शुरू हने वाला है अब ये जो द्वार का दाश प्रेम दाश दुजी तरफ और सेवे साथ जो खास अब धामधनी के वो सेज्या को तयार करने के लिए द्वारी का दाश जी उपस्तित है दुसरी तरफ फिर प्रेम दाश जी उपस्तित है इस तरह से धामधनी के लिए सुन्दर ढंग से सेज्या क को सजाते हैं चारों तरफा बिछाए पाउडे प्रदक्षिना के गिरद्दा लटके मटके चलता मुमिन सेवे कर मरद्द अब रश्वई आरोग करके पुरी होने के प्रसात धाम दनी सुरुप वहां से उट करके लटके मटके चाल में चलते हैं तो चारों तरफ पाउडा ब बानी गाने वाले सुन्दर साथ बानी गायन कर रहे हैं तो सुन्दर सुक सेज्या सजा करके तैयार कियां तो लटके मटके चलता आए बिराजे पलंग चरणों लाग पिछे फिरी स्त्रीजी के अरधांग जो धाम दनी के अरधांग इनी सुन्दर साथ जो है वहां तक जो जो भी शेवा में उपस्तित हुए थे नाम धनी शुरुप जाकर के अब पलंग में बिराजमान हो गए शुन्दर साथ जो धनी की अंगना धनी को प्रणाम करके वहां से बिदा होते हैं फिर धनी को अब पौडावनी की शेवा के लिए जो भी शुन्दर साथ है ये लोग व बार बजे से लेकर के बार बजे तक में विशेश करके शार रूप में हमें समझना हो तो इतनी शी बात है चर्चा का समय है और रशोई आरोगानी की समय है तो इसके बीज में जो भाव के द्वारा चर्चा होती है जिस भाव के द्वारा रशोई आरोगानी की लिला होती ह ये तो भाव की बात है इस तरह से ये लिला पूरी होने के बाद 12 बजे का समय हुआ दुस्तरी प्रहर की जो लिला है यही पर पूरी होती है। प्राणिनात जी की तिस्त्री प्रहर की लिला चिंतन करें तो परम्धाम में तिस्त्री प्रहर की समय यानि की बार बजे से ले करके तीन बजे तक की समय में तिस्त्री भौम की निलो पिलो मंदिर में ही धामधनी श्री राज जी की शायन लिला होती है तो स्रीराज जी महराज जब वारवजे शैन लिला करते हैं तो उस समय में सखियां अपने अपने जुथों को लेकर के पच्चीश पक्षे में से कहीं भी वो रंग महल के इर्द गिर्द में अलग अलग जगह में चले जाते हैं तीन बजे के समय में फिर ये आत्माएं वापस रंग भवन में आते हैं तो तीन बजे स्रीराज जी की उठाफन लिला होती है कहने का अर्था परमधाम में तिस्त्री प्रहर का समय बार बजे से लेकर के तीन बजे तक स्रीराज जी की पौडावनी लिला होती है अब हम देखें पद्वावती पूरी धाम में प्राणिनात जी की ये बार से तीन बजे तक क्या लिला होती है तो यहाँ परविठीक बार से तीन बजे तक प्राणिनात जी की पौडावनी लिला होती है तो परमधाम का समया और पन्नाजी का समया परमधाम की लिला और पन्नाजी की लिला ये तिस्त्री प्रहार में भी एकी लिला हुई ना तो आब यहां कहते हैं पियो पौडे पलंग पर सैया सेवन को सन मुखा मिठी बाते रसना सो करे देत निजधाम के सुखा बार बजे के समय में पियो पौड़े पलंग पर प्रियतम धाम धनी सोरू पस्त्री प्राणिनात जी पलंग के उपर पौड़ते हैं तो उस समय में बाणी गायन करने वाले सुन्दर साथ तो अपने अपने बारी में बाणी गायन करी रहे हैं तो यहां कहां मीठे बाते रसनासों करे स्वैम प्रणिनात जीवे मीठी बाते अपनी जुवान से अपनी रसनासे करते हैं देत निजधाम के शुक परंभाम के शुक आत्माओं को इस तरह से प्रदान करते हैं तो आब ये जो पौडावनी की समय में जो सुन्दर साथ सेवा में उपस्तित है न यहां जाहर करते हैं इना समय रादावाई स्री राज के पकड़े हाथ शीर को खुझलावने बैठे सेज सेवा के साथ रादावाई नाम के जो सुन्दर साथ है उधाम दनी की पौडावनी क समय में शीर खुजलावने की शेवा में उपस्तीत होते हैं गुलजी और अगरदाश आवत पाउं दावन इन शेवा मिने ये रहते थे मगन गुलजी और अगरदाश जे दामदन के पाउं दावने की चरन दावने की शेवा में उपस्तीत होते हैं और ये जो सुन्दर साथ इसी शेवा में ही मगन होते हैं। उनके मन कामना को भी पूरी कर देते हैं। इसी शेवा करने वाले सेवा करने वाले सेवा कर रहे हैं। चंद्रावली रिजावत गाय के पंजाव के बचन दर्द उपजावे दिल को श्याबास कहिये तिन्ना। तो पंजावी के बचन में चंद्रावली नाम की सुन्दर साथ आकर के ऐसे दर्द भरी भाव को प्रकड करने वाले बचन को गाते हैं। प्राणिनाथ जी बहुत प्रशन हो करके खुस हो करके स्याबास कहते हुए उनको यह भाव को प्रकड करके दिखाते हैं। और भी बहुत सारे सुन्र साथ आकर के यहां बाणी गायन करते हैं। धामदनी श्री पृणिनातंग जी की पौडावनि लिला हो रही है। अब ये जो बाणी हैं, ये बाणी गायन करते समया, आत्माओं के अंदर कैसी भाव प्रकट होती है। और ये बाणि के अंदर क्या रहश्या है ये सारी भाव को भी आलाल लह जी महराज साराम सुरूप में चरसा करते हैं ये कलाम रब्बानी जो सुने रसुल आलेह सलाम तीस हजार जाहर किये तीस हजार सों लिखे कलाम ये जो बाणी सुन्दर साथ जायर कर रहे हैं, गाइन कर रहे हैं, खुदा ने रसुल महम्मद साहिब को जो 90,000 हरब सुनाएं, जो महम्मद साहिब के द्वारा 30,000 जाहिर हुआ, 30,000 लिख करके रखा गया, और 30,000 जो आखरी इमाम सुरुप महमती प्राणिनाक जी आकर के मा मार्फतिय जाहिर किया, ये सारे हकिकत मार्फत की जो बाणी है, इस तरह से सुन्दर साथ इन बाणी को गैन कर रहे हैं, जिंतन कर रहे हैं, तो मार्फत का आर्था है, वो परम्धाम का जो बर्नन है, तो रसुल महम्मद साहिब ने क्यामत के दिन में मार्फत जाहिर होगा करके जो भविशे बाणी किया था ना महमती प्राणिनात जे शोरूप आखर के समय में पधार करके सारा परमधाम का वर्नन स्रिडाजी का सुरूप सिंगार का वर्नन और वो हकिकत के जो मजल को खोल करके ये मारफ़त को जाहर किया तो यहे मारफतिय बाणी यहां सुन्दर साथ गायन कर रहे हैं सब मगन हो रहे हैं इस तरह से यह बाणी गायन का प्रसंग चल रहा है तो इसी प्रसंग में अब लालदाजी महराज ने यहां पर आश्ट प्रहर की लिला प्रसंग में ही बाणी गायन करने वाले सुन्दर साथ की जो अलग अलग जुत्था है इस विशाय में भी यहाँ परचर्चा किया है अस्ट प्रहर की लिला में ही अलग अलग जुथा सुन्दर साथ अपने अपने समय में आकर के बाणी गायन करते हैं तो यहां 14 जुथा सुन्दर साथ आठ प्रहर के ही समय में बाणी गायन करने वाले हैं तो उसमें एक एक जुथ्थ में कौन कौन से सुन्दर साथ है अपने अपने समय में किस तरह से बाणी गायन करते हैं तो ये भाव को भी लालदाशी महराज यहां पर प्रस्तूत करते हैं तो कहा एक बारी बदल की तहा संग संभू गावन हार कब हुक थानू बैठत करे संत दाश मनुहार इस तरह से अब फिर और दुश्री वाणी मिने मना और रतनी अशाई भागो धनबाई सव बारी रिजावे अपनी और तिसरी बारी मिने दयाली वाणी गावे और खिमोती दमोती जशिया भी आवे चौथी में लच्छो आवता संग असाई मना और सव हाजर रहे जान राज अपना इस तरह से एक एक जुथा के यहाँ पर व्याख्या किया है तो ये अस्टप्रहर की लिला में ही बाणी गावन करने वाले सुन्दर साथ की समोह की जुथा का नाम है और ये बाणी गावन करने वाले सुन्दर साथ जिस तरह से बाणी गावन कर रहे हैं तो ये बाणी गावन करने का फाइदा क्या है इस विशाय में ये भाव के उपर भी यहाँ चर्चा किया है तो इस तरह से कुल मिला करके ये तिसरे प्रहर के समया बार बज़े से तीन बज़े तक की लिला में धामदनी स्री प्रणेनाथ जी की पौडावनी लिला है और सुन्दर साथ बाणी गायन करने वाले बाणी गायन कर रहे हैं तो इसी तरह से समया बितते बितते तीन बज़े का समय हुआ तिस्त्री प्रहर की जो समय है ये भी पुरी होती है अब जैसे तिस्त्री प्रहर का समय पुरा हुआ अब चौंथा प्रहर का समय तीन बजे से लेकर के छे बजे तक है अब ये चौंथी प्रहर की लिला इस विशे में चर्चा करते हुए अब कहते हैं आब कहुं पहर चौंथे के बितक जो सयन शो दिल के कानों सुनियो करत हो रोशन अब चौंथी प्रहर की लिला वर्नन करने जा रहा हूं जिसको दिल के कान से स्रवन करिये जिस लिला को मैं यहां पर रोशन करने जा रहा हूं तो कहां एता एक पहरा पियो पाउडता आएं सेवन को सब साथ जाला लोटा भरा ल्याईया छविल दास अपने हाथ जैसे धामदनी एक प्रहर समय पाउडते हैं तो ठीक तीन बजे के समय में अब फिर धामदनी की उठापन सेवा के लिए जितने भी सुन्दर साथ हैं कोटा में जाल लेकर के आते हैं स्रीराज उठ करके अब कोगला करते हैं और पीक दानी में उसको डालते हैं संकर दास जी फिर वहां पर उपस्तित होते हैं मानिक दास भी दोड़ करके वहां पर पहुंचते हैं आब जो भी सुन्दर साथ तिसरे प्रहर के समय में वहां दे देते हैं और सौंथी प्रहर के शेवा के बारी वाले सुंदर्शाथ वहां उपस्तित हो जाते हैं स्रीराज रजा देता है आए हजुरी सब शंकर सेवे सनेहसों मौरसल लिये तब तो स्रीराज रजा देता है मतलब विदा देते हैं तो किसको दिस्तरे प्रहर के समय में जो शेवा में उपस्तित थे उन लोगों को विदा दे देते हैं और चौंथी प्रहर की समय की शेवा वाले सुन्दर साथ आ जाते हैं तो फिर संकर दास आकर के हाथ में मुर्शल लेकर के शेवा में उपस्तित है हजूर हमेशा रहे ये जो केशब दास कंचन मूठे मुर्शल सनेह सों सेवे खास फिर केशब दास जी भी वो मुर्शल की सेवा में उपस्तित हो जाते हैं फिर बल्लव गंगा दास ये भी वहाँ पर उपस्तित होते हैं तो ये सारे सुन्दर साथ जो जो भी यहां सेवा के लिए बताया है सबका नाम और सबकी सेवा को यहां पर वर्रन किया है तो ये सारे सुन्दर साथ उपस्तित हो करके अब ये तीन बज़े के समय में प्राणिनात जी को बहुत सुन्दर भाव से उठापन कराते हैं अब उठापन के पस्तात फिर धनी को सुन्दर से लिगार से सजाते हैं। तो अब ये तीन बजे से लेकर के छे बजे तक का जो समय है अब धामधन की उठापन लिला है तो फिर जराश हम परमधाम की लिला को भी चिंतन करे क्योंकि मैं बार बार बोल रहा हूँ परमधाम की लिला और पन्नाजी की लिला दोनों को हम साथ साथ में देखते जाएंगे तो परमधाम में भी तीन बजे तक तो धामधन की पौडावनी लिला हुई ठीक तीन बजे बनों में गए हुए सखियां रंगभवन में वापस आ करके धनी की उठापन लिला होती है ये तीन बजे के समय में अब उठापन के पस्ताथ फिर स्रिंगार से सजाते हैं स्रिंगार लिला होने के बाद अब छटी भौम के सुकपाल तिस्री भौम के जरोखा में उपस्तीत होते हैं अब सुकपाल में स्री राजजी श्यामाजी बार हज़ार सखियां जो छे हज़ार सुकपाल है तो एक-एक सुकपाल में दो-दो सखियां इस तरह से अवा पत्तिश बक्षे परमधाम के अंदर मन चाहे कहीं भी सैर के लिए चले जाते हैं छे घड़ी समय तक बनों में लिला होती है जब दो घड़ी समय बांकी रहता है फिर एक घड़ी में जिलना लिला और एक घड़ी में सिनगार लिला होती है कहने का अर्था परमधाम के अंदर ये चौंती प्रहर तीन बजे से लेकर के छे बजे तक में तिश्री भौम में रज्जी के उठापन फिर सिनगार लिला उसके बाद बन बिहार लिला छे घड़ी तक बन में रामत और एक घड़ी में जिलना एक घड़ी में सिनगार लिल ये परमधाम के चौंती प्रहर की लिला है अब पद्मवती पुरी धाम में महमती प्राणिनात जी की शेवा और उनके लिला प्रसंग में जेस तरह से परमधाम में तीन बजे स्रिडाज जी की उठापन लिला होती है ठीक इसी तरह से पन्ना जी में धाम धनी सोरप स्री प्र स्रिवा के उपस्तित होते हैं तेन वजे दनी की उठापन लिला होने के पसाद अब धाम धनी को सुन्दर स्रिंगार से सजाते हैं सुन्दर साथ जी तो यहाँ कहां धारत है शीर पर गोटा पहनाता नंद्राम गोश पेच शीर उपर आए मुकंददाश इस्टाम अब सीर के उपर गोटा पहनाए है नंदराम जी ने गोश पेच शिर्खे उपर लगाए तो मुकुंददास इस सेवा में उपस्तित है फिर पठुका कमर सोबादता जरी किनारी जलकता थूर्मा ओडने कुरती पर सोभें सुनहरी बुट्टे इत्ता इस तरह से वहुत छाप से बुट् इस तरह से सोजने की बाद धाम धनी यहांसे उठकर के फिर तक्षत में जाकर की विराजते हैं तो वहाँ पर धाम धनी को विराजवान कराने के लिए पहले ही सुन्दर साथ, वहाँ पर सुन्दर धंगा से वो आसन को सजाए रखते हैं धारे दो बाजू दो तकिये उपर पाउडे चलता पागतिये चरन धार के आए कुर्शिये बिराजता धाम धनी के लिए वहाँ पर कुर्शी सजा करके रखे हैं दोनों तर्फ तकिया लगाए हैं और वहाँ तक जाने के लिए वहाँ पर पाउडा बिचाये हुए हैं दामदनी आकर की कुर्शी में बिराजमान हो गए फिर चरन पखालने को छबिल दास लियावत शुंदर जल लेकर के आते हैं फिर मुकंद दाश जी वहाँ पर चरण पखालने की सेवा में उपस्तित है फिर निर्मल दाश भी उसे सेवा में उपस्तित है तो धाम दनी को इस तरह से चरण धुला करके सेवा करते हैं। दूजा पखाले प्रेम दास फिर प्रेम दास भी चरन पखालते हैं पीछे केशब रुमाल ले फिर चरन पखालने के बाद धोने के बाद रुमाल से चरन को पूछने के लिए केशब दास जी रुमाल लेकर के बिलकुल वहां उपस्तित हैं नाराइन ता उपर रुमाल से इन समय इत्ता छबिल दास देवे फफोल आरोगन को मानिक ले पहुंचावे तो इस तरह से अमल छबिल दास ले करके आते हैं धनी वो अमल को आरोगते हैं फिर फफोल आरोगाते हैं मानिक दास वो फफोल ले करके आते हैं तो उसको आरोगाते हैं सारे शुन्दर साथ वहाँ पर कुर्शी के इर्द गिर्द में धनी को घेर करके बैठे हुए हैं इस तरह ये शुन्दर लिरा चलती जा रही हैं इस तरह से फिर वहाँ से धामदनी उठकर के तखत में जाकर के बिराजते हैं लटके मटके राज चलके आए बिराजे तखता केशब संकर ले खड़े मौरसल इना बखता जब धामदनी कुर्शी से उठकर के जब आकर के फिर तखत के उपर बिराजते हैं तो फिर उस समय भी वहाँ पर संकर केशब मौरसल लेकर के सेवा में हाजिर हैं अब इस तरह से समय बेतित होते चौंती प्रहर का चार घड़ी समय बेतित हुआ अब चार घड़ी का समय बांकी है मतलब साड़े चार बजे का समय हुआ जैसे ही यह साड़े चार बजे का समय हुआ आव सुन्दर साथ जी धाम धनी स्रीराज जी महराज से वो परमधाम की चिंतन करने के लिए धाम की तरफ जाने के लिए बातें करते हैं अरजी करते हैं क्योंकि यह साड़े चार बजे का समय ही ऐसा समय है जिस समय में हम आत्माएं परम्धाम से ये संसार में आये हैं परम्धाम से हम आत्माएं सुर्तारुप में संसार में आये तो तब परम्धाम में समय कितना हुआ था साड़े चार बज़े का समय हुआ न आज का दिन प्रातकालीन समय में ही अक्षर व्रह्म को हम आत्माओं ने देखा उसके बाद ये प्रेम संबाद चलती रही प्रेम संबाद चलते चलते परमधाम के समय के साफ से साड़े चार बज़े का समय तक ये प्रेम संबाद चलती र दामदनी की कृपा हुई दामदनी स्वयम सद्गुरु सोरुप में प्राणिनात जी सोरुप में पधार करके तार्तम ग्यान के माध्यम से हमारी आत्मा को जागरेत करा करके पुनाह ओह परमधाम का सुख परमधाम की लिला को याद दिला रहे हैं जैसे ही साड़े चार बज़े का समय हुआ यही समय हम परमधाम से संसार में आये थे आब हमारी सुर्ता को परमधाम की तरफ लोटाना होगा इस तरह से बिचार करके धामदनी को अरजी करते हैं पिछला बांकी दिन रहो जब घड़ी चार धाम वतन चलन की मौमिन करे बिचार जब यह चौंती प्रहर का चार घड़ी समय बांकी रहता है साड़े चार बज़े का समय होता है शुंदर साथ एक आपस में अब परमधाम चलने के विष्णे में बिचार करते हैं धामदनी से अरजी करते हैं कि हे धामदनी आब हमें आप अपने परमधाम में लेकर के चले हमें परमधाम में अब परात्म सुरुप में उठ करके परमधाम का सुख अनुभाव करना है तो इस तरह से ये अरजी की भाव भी, परमधाम की चिंतन की भाव भी होती है फिर इशी वीश में महराज चत्रसाल जी आप पहुंचते हैं श्री महराज आवत सब सेवा में सामिला अती सनहसों सेवा करे पाक दिल निर्मला देखिए चत्रसाल जी महराज जब उपस्तित होते हैं तो हर प्रकार से धाम धनी की शेवा में स्वयम छत्रशाल जी खड़े होते हैं वो अपने हाथ से धनी की शेवा करते हैं दिल इतना निर्मल है दिल में इतना भाव है तो छत्रशाल जी महराज के भाव को भी यहाँ पर प्रस्तूत किया है फिर इस तरह से समय बेतित होता जा रहा है अरजी करी एक भात साथने कई भात धनी देत सुखा खेल समेत बैठाए के धाम में दो ठावर धन धन किये सनमुखा देखिये जब शुंदर्शाह जी धाम धनी को एक प्रकार से अरजी करते हैं धाम धनी प्रकार प्रकार से अलग अलग प्रकार के शुख देते हैं खेल के बीज में भी धनी ने शुख दिया और परमधाम के अंदर भी शुख दिया तो धनी ने हम आत्माओं को दोनों ठोर का शुख दिया तो इतवी धन्न धन्न उतवी धन्न धन्न इस तरह से आत्माओं को हर प्रकार से शुख दे रहे हैं इस तरह से अब प्रियतम धाम धनी स्रीराज जी महराज आत्माओं को सुख दे रहे हैं, अब आत्माएं परमधाम की चर्चा करते, धनी के साथ में ये अरजी करते करते, समय बेतित होता चला गया, तो छे बजे का समय हुआ, तो जैसे छे बजे का समय हुआ, तो अब ये चौंती प्रहर का समय भी पुरी हुई, अब पांचवें प्रहर का समय प्रारंब होता है, तो छे बजे से लेकरके नौ बजे तक का समय है, ये पांचवें प्रहर का समय है, अब ये संध्या का समय है, अब लाल्ला जी महराज, च कौंती परहर की लिला पुरी करने के पस्ताओं फिर प्रहर की लिला को प्रारमब करते हुए कहते हैं। अब कहों पहर पांचमां आया जब बखत, हुआ बखत बैठन का उपर इन तखत। पांचवे प्रहर के समय में फिर धा मीडिarakTON के तखत के उपर बिरासते हैं। अब उस समय में लक्षो अरज करत है राज पधारे कौन घाट श्री राज उत्तर देत है आज पधारे पाट तो लक्षो नाम के सुन्दर साथ धनी को अरजी करते हैं कि ए धाम धनी आज हम परमधाम के कौन सी स्थान में पधारेंगे कौन सी स्थान में चलेंगे तो धाम धन उतर देते हैं आज पाठ घाड में चले जाएंगे क्योंकि अब ये छे बजे के समय में हम नित्य प्रती परमधाम में वो पाठ घाड में एक घड़ी में जिलना और एक घड़ी में सिंगार लिरा करते थे न तो शी को याद करते हुए भी पाठ घाड की बात आती है यहां औ हम आत्माएं जब यहां संसार खेल में आये तो आज का रूटिंग में हमें पाठ घाड में जाने का समय था न परन्तु हमने अक्षर ब्रह्म को देखा और अक्षर ब्रह्म के खेल के विशे की बात सुने फिर पाठ घाड को छोड़ करके हम आत्माएं यह संसार धोभी घा तो धामदनी यहां से फिर हमें वह पाठ घाड को चिंतन करा रहे हैं वहां की लिला वहां की शुक को तो इस तरह से आज पाठ घाड में पधारेंगे धनी इस तरह जवाफ देते हैं फिर अब संध्या का समय है तो धामदनी को तो गादी बिछा करके आसन लगा करके आसन के उपर विराजमान कराएं हैं तो उस समय में अब दीपक जलाने की शेवा होती है यह संध्या का समय है तो अब यह दीपक जलाने की शेवा में मानिक दास उपस्तित होते हैं तो यहां कहां दीपक सेवा में खड़ी मानिक करमेती स्री राज को रिजावत सब बीद सुख देती मानिक और कर्मिती नाम की सुन्दर साथ संध्या के समय में दीपक जलाने की सेवा करते हैं धामदनी इनिसाव की सेवा को देखते हुए अंतर हिदय से ही प्रसन होते हैं आव इस समय में फिर बाईजु महरानी सुकपाल में सवार हो करके धामदनी की समक्षे में उपस्तीत होते हैं शुकपाल में बैठ के श्री बाई जी आवता अरज आरोगन की मिठी बाते करता फिर अब बाई जुमहरानी आकर के धामदनी श्री प्राणिनात जी को आरोगने के लिए अरजी करते हैं प्रेम भरी मिठी मिठी बातें करते हैं धामदनी जब अब आग्या देते हैं तब फिर ये आरोग निकिलिला प्रारम होती है इता थाला आरोगन को लियाई मतुरी और हिम्मता साख तरकारी कटोरी लेके आगे धरता मौतुरी और हिम्मत नाम के सुन्दर साथ ने धाम दरी को आरोगाउने के लिए साख सबजी ये कटोरी में सजा करके सारा लेकर के आते हैं तो उस समय में फिर पास में महराज सात्रसाल जी बैठे हुए होते हैं ना तो क्या करते हैं? स्री महराज बाई जी बैठत आरोगावने थाला हात पखालत प्रेम सो मानिक स्वा करे खुचाला बाई जी महराणी श्वैम स्थ्च्रशाल जी महराज वहाँ पर बैठ करके धाम धनि को रश्वी आरोगानी की शेवा करते हैं। और वहाँ पर हाथ धुलाने के लिए सेवा में मानिक दास अपस्तीत है, हाथ पोचने को दिया रुमाल अस्री महराज जावा धामदनी हाथ धोते हैं। तो महराज चत्रशाल जी अपने हाथ से धनी को रुमाल दे करके वो रुमाल से हाथ पुछाते हैं एक मुह आड़े अपने बाद के आरोगाओ तस्लिराज ये मुख में रुमाल लगा करके मुख को ढख करके धाम धनी को वहाँ पर रश्वी आरोगाते हैं तो इस तवह से बहुत प्रेम और भाव से आरोग आनी के लिला की यहां बरनन किया है। जावध धाम्दनी इस तलह से आरोग तेह ना। स्री बाइजी बातें करता है आरोग ने के बखता। स्री राज रेज के कहता है उपर बैठो इनत खता। बाईजु महरानी धाम दनी के साथ में बातें करते हैं अब वहाँ इदर उदर जो भी बेवस्ता हो रही है दिन भर की जो भी बातें हैं उसे समय में बाईजु महरानी प्राणिनाथ जी को सुनाते हैं बातें करते हैं फिर प्राणिनाथ जी एकदम प्रसन मुद्रा से बाई कंचन कटोरी शुंदर जल वाय देत माफक तो ये जो छविल दास कंचन के कटोरी में जल लाकर के धाम धनी को शेवा में उपस्तीत कराते हैं इस तरह से शुंदर भाव से आरोग निकलिला होने के पस्तात फिर स्री राज रहे आरोग के सैया उठाई थाला चुल्लू करावे चौप सों साकुन डल दिल खुशाल जब ये आरोग निकलिला पूरी होती हैं शुंदर शुन्दर साथ वो ठाली उठा करके ले जाते हैं फिर स्वै noi slash67 maharaza धाम धनी को चुल्लू कराते हैं इससे शुंदर धंग से आरोग निकलिला पूरी होई उसके बाद फिर फूल सुपारी बिडी मिने आरोगावे बाई कल्यान ये सेवा स्त्री बाई जी की दई सेवक अपनों जान ये बिडी पानों की बिडी आरोगाने की सेवा होती है फिर बिड़ी वालत श्री बाईजी श्री महराज अपनी देशुकाडी मानिक छबीला और सेवत महराणी ये सब सुन्दर साथ मिलकर के सब सेवा में उपस्तीत है इस तरह से चलते चलते फिर आगे समय निकलता जा रहा है इस तरह से एक तरह धामदनी के रस्वी आरोग निकिला हो रही है तो सुन्दर साथ उदर कोई परमधाम की चिंतन में लगे हुए हैं कोई बाणी गायन करने वाले गायन कर रहे हैं तो यहां कहां चितवनी की बारी वालों ने भोग दियो बखत इन्ना गावत संध्या को अवशर जो संध्या के समय में ये बाणी गायन कर रहे हैं जैसे कहां नहों संध्या को अवशर स्री राज श्यामा बैठे शिनगार कर इस तरह से हम सेवा पुजा में जो गाते हैं तो यह जो बाणी और भी कई बाणी ये संध्या के अवशर की बाणी गायन करने वाले गा किस तरह से समाबेश हो रहा है इस तरह से चलते चलते अब फिर आरति का समय हो जाता है तो आवधाम धनीश्री प्राणिनात जी को सुन्दर साथ जी बहुत प्रेम और भाव से आरति करते हैं तो जब आरति का समय होता है बाई जी आवत इन समय होता बिछोने जोडे तकता ग बाईजु महराणी के लिए भी वहां पर आसन सजाया है तो ये सा आरी शेवा जो है अपनी अपनी सेवा में सुन्दर साथ उपस्तीत है तो गादी लगाने की जो सेवा है ये बिहारी दास जी कर रहे हैं इस तरह से करते अब जब आरती का समय हुआ तो धामदनी शोरुप त सः प्रिविराज मान है आरति के भकत में चादर विच्छावत हिरामन चावल बधावे शुरी बाईजे सब आरती वाली सैयन अब आरती के समय में वहां पर चादर विच्छाते हैं और उसमें चावल का बदावा करते हैं सबसे पहले श्री बाई जी करे तिलक चौडत है चावल रागव रुमाल धरत है करे सेवा अपने बला बाई जुमहरानी दनी को तिलक लगाते हैं और उसके बाद फिर बहुत प्रेम और भाव से आरती करते हैं आरती करे अनंदसों श्री बाई जी इतना आये ये सिवा की जोगवाई साज रुकमनी लियाए आरती की जितने भी सामागरियां है ये रुकमनी लेकर के आती है और सजाती है बाई जुमहरानी श्वयम धनी की आरती करते हैं रुपे की पांच घड़ी आरती गिरद दीपक जोत बतीशा करे फिरती प्रकाश चोहुदीशा सेवत मना परतीत इस तरह से सुन्दर आरती सजा करके एकदम रिदय में विश्वास और स्रद्दा के साथ में आरती कर रहे हैं जैसे ही आरती करने लगते हैं तो सुन्दर साथ बहुत प्रेम और भाव के साथ में गायन करने वाले गायन कर रहे हैं उदर बाजा बजाने वाले बाजा बजा रहे हैं तो ये सुन्दर भाव शे जब आरती प्रारम होती हैं तो स्वेम बाईजु महरानी आरती करते हैं कंचन थाल चो मुख दीवला दीपक जूत प्रकासी करें आरती श्री जियावर रानी आनंद अंग उलासी इस तरह से बाईजु महरानी ने आरती करने के पसाद। फिर अब धाम धनी श्री प्राणिनात जी बाईजु महरानी को उपर तखत में आकर के बैठने के लिए आगरह करते हैं तो फिर अब धनी की आग्या के द्वारा बाईजु महरानी भी जाकर के आसन में आसिन होते हैं। फिर अब जुगल सुरुप के आरती सुन्दर साथ बहुत प्रेम और भाव से करते हैं। जुगल सुरुप सुन्दर सुख दायक श्याम धाम धनी सोहें। मंगल रसीक वदन की सोभा निरखंता मन मोहें। सखियां निरत करे और गावें। उमंग अंग अपार ताल मृदंग जाज जंत्र बाजें। सखियां बोले जैजेकार। बदावे मुक्ताफल सखियां स्ट्रे जियावर स्याम सुहागे ताना मना जीव निछावर किनों स्ट्रे इंद्रावती चरणों लागे। इस तरह से सुन्दर भाव शेवान को गयन करते हुए आर्धि कर रहे है। तो देखें यहां पर आरति के समय में सब्द क्या क्या आया सखिया निरत करे और गावे कोई निरत कर रहे हैं कोई गायन कर रहे हैं और ताल मृदंग जाज जंत्र बाजे ये सारे बाद्दे बादन की जो यंत्र है ये बज रही है सखिया बहुत प्रेम और भाव से इस तरह से धनी की आरती करते हैं तो ये आरती का आरता ही आरती अपने आपको धनी में समरपेत करना धनी के प्रेम में अपने आपको कुरवान कर देना ये वस्त में आरती है और सुन्दर साथ सब इस तरह से बहुत प्रेम और भाव हर सुलास के साथ में आरती करते हैं तो कुल मिला क करके ये पांचोंई प्रहर का जो समय है इस समय की मुख्य लिला धाम धनी को आरोगानी की लिला होती है और आरती लिला है और ये आरती की समय में सुन्दर साह जे नाजना गाना बाजा बजाना ये सारी लिला होती है अब यहां पर पन्नाजी में जो आरोगानी की लिला और आरति के समय में सुन्दर साथ बहुत हरसलास के साथ में नासना गाना बजाना ये सारी लिला हो रही है तो परम्धाम के समय में ये ही पांचोई प्रहर का समय छे बजे से नो बजे के विच में क्या लिला होती है परम्धाम में भी रस्वई आरोकनिक लिला होती है और निरत क्रिश्ण पक्षे के समय में 6 बजे बन से वापस आने के बाद रशवी के चोख में रशवी आरवखोर्णी के लिला होती है श्याम मंदीर रशवी होत जीता जोडे स्वेत मंदीर हैती ता बनते फिरे संज्याजब इन मंदीर आरवगे तब करके ऐसा वर्न आया ना संध्या के समय में बन से जब वापस आते हैं तो रशोई के चोक जो रंगमहल के प्रथम भौ में हैं स्याम मंदिर में रशोई बनते हैं और शिणी के मंदिर में रशोई आरोगने के लिला होती है इस तरह से वर्रन किया तो पहले रशोई आरोगने के लिला हुई और थी वाले गाते हैं नौरंग भाग की निरत लिला की वर्नन की गई है सिसे फेरेगा भांधनी को आरोग की ला हुए उसके आरति होई उससे आरति के संदरशाद नाथ रहे हैं गारेये हैं बाजा बज रही तो यह सारी लिला परमधाम की लिला की तरह पद्नौती पुरिधाम में भी जाहर हो रहे हैं तो इस तरह से यह सारी लिला होते होते फिर रात्री का यह पहला प्रहर देन के साथ में जोड़ करके देखे तो यह पांसुई प्रहर है रात्री के अलग से प्रहर के इसाफ से दे जैसे ही समय उपस्तित हुआ तो यह ४ाचवी प्रहर का समय पुरा हो आप च्ठी प्रहर प्रारम्ब को हो रहा है अब शूठी प्रहर का शमय है नौ बजे से ले करके बार बजे तक अलो यहांसे आगे की लिला जो है परमधाम की लिला में 9 बजे से 12 बजे तक की 6 प्रहर, 12 बजे से 3 बजे तक की 7 प्रहर, 3 बजे से 46 बजे तक की जो 8 प्रहर है ये 3 प्रहर समय परभधा में पौडाओनी लिला होती है अब पद्वावती पुरी धाम में इस समय में पौडावनी लिला नहीं होती है अब यहाँ पर जरासा लिला में फरक दिखाई देते हैं परंतो भाव वही भाव से हम चिंतन कर सकते हैं तो परंधाम में तो नौ बज़े से आगे छे बज़े तक यानि कि तीन प्रहर का समय पौडावनी लिला है अब पद्वावती पुरी धाम में ये छठी प्रहर का समय यानि कि नौ बज़े से अब आगे बार बज़े तक कि जो समय में जो लिला होती है अब लाल्दाशी महराज उस लिला को बर्रन करते हैं तो कहां जेश ही पांचुई प्रहर का समय पुरा होने आया सथी प्रहर का समय शुरू होने आया नौ बजे का समय हुआ अब कहते हैं ये चर्चा का बखत है अब चर्चा का समय हुआ तो कहते हैं महमती कहे ये साथ जी भया चरचा का बखत अब तुम शुनियो चित दे लाल आगे आए बैठे इन तक अब कहते हैं नौ वजे के समया पद्नौती पुरी धाम में चरचा का बखत हुआ भया चरचा का बखत चरचा का समय हुआ अब तुम शुनियो चित दे हे सु इस्तरबन करिए तो आवज़ अर्शा के समय में सर प्रथम श्वयम लालदात जी महराज आकर के अब भूराजते हैं क्यों कि लालदा जी महराज तो प्राज़िनात जी के साथ में कुरान disadvantaged i.e. को यंद्म बेर्न बा मिम लें करसे हैं तो इस तरह से अब छटी प्रहर की लिला को प्रारंब करते हुए कहते हैं आब कहों पहर छटी क्यों जीत चर्चा होता है हक का बैठे शुनत जमात जो खास घिरो बुझरक का अब जैसे ही छटी प्रहर का समय प्रारम्ब हुआ नौ बजे का समय जीता चर्चा होता है हक अब जहां पर हक परमात्म स्वरुप महमति प्रणिनाथ जी के द्वारा वखंड परम्धाम का जो बर्नल ये सास्त्रों की रहस्यों को खुलासा करना ये सारी बातें चर्चा के मा बैठने वाले चर्चा को श्रवन करने वाले आत्माय कौन है कहा बैठे सुन्नत्य जमात जो खास गिरो खुझ ज्वा मत और जिसे शुन्नत जमात है तो यह आत्माय का कर आका समय हुआ सुन्दर्शाथ साब आकर के बंगला में भार करके बैठे हुए हैं साथ सबे बंगले मिने बैठे होत सनमुखा केशब दास बानी पड़े कहो न जाए ये सुखा अब सुन्दर्शाथ साब बंगला में चारों तरफ भार करके बैठे हुए हैं के शब्दा जी बाणी लेकर के बैठते हैं तो अब बाणी का उचारन करते हैं आवध हामदनी उसका अर्थ करने लगते हैं चर्चा करने लगते हैं ये जो सुख है शब्द में व्याख्या नहीं कर सकते हैं फिर कहते हैं कुरान हदिशों बाचने बैठते हैं दास लाल गोकुल दास पढ़ते हैं करने राज खुशाला कुरान हदिशा ग्रंथों का उचारन करने के लिए पढ़ने के लिए स्वेम लाल्दाजी महराज उपस्तित होते हैं गोकुल दास भी बैठ करके पढ़ते हैं तो कहे उड़ा जाता सव द्वैता देखे अभ यहाँ पर चर्चा जब प्रारंब हुई ना चर्चा की लिए क्या कहा ब्रक् seulement हो था अद्वैत चर्चा के मतयम शिक वो अद्वैत परम्धाम का प्रेम का बरसाद हो रहा है देखिए ये बाणी बरसाद है न तो ये बाणी के रूप में चर्चा के रूप में अद्वयत परमधाम का रश बरसाद हो रही है रसना मीठी सो कहे प्रेम भरी मीठी बचन के द्वारा ये चर्चा हो रही है उड़ जाता सव द्वयत ये संसार के द्व बैत जो है न यही चर्चा के प्रवावशिशाव के रिदय के अंदर से उड़ जाता है दूर हो जाता है जब चर्चा प्रारंब हुई फिर से वही बात मुरेली धार जी जो है न वो विल्कुल धामधनी के शामने में उपस्तीत हो करके आँख में आँख मिला करके चर्चा क को स्रवन करते हैं मुरली धर सनमुख बैठता पलक ना मारत नैना मुख सों मुख सनमुख स्रवन सुने मुख बैना एक पलक भी आँख को बंद किये विना नेत्र में नेत्र मिला करके सनमुख करके बहुत प्रेम और भाव से चर्चा को स्रवन करते हैं एक बाजू श्री महाराज और देवकरण जी साथ और दुरग भान पिछला जाके धनिये पकड़े हाथ स्वेम महाराज चत्र साल जी चर्चा स्रवन करने के लिए वहां उपस्तीत हैं देवकरण भाई भी वहां पर उपस्तीत हैं और दुरग भान वहां पर साथ में बैठे हुए हैं ये जीतनेवी आत्माओं के देल दिमाग रुपी हाथ को प्रियतम धाम धनी स्रीराज जी महाराज ने पकड़ करके यहां उपस्तीत कराएं ये सारे आत्माएं धनी की चर्चा स्रवन करने के लिए यहां पर उपस्तीत है आव धाम धनी स्रीराज जी महराज स्वरोप महामति प्राणिनात जी चर्चा के माध्यम से किन-किन विश्यों के उपर चर्चा करते हैं खुलासा करते हैं तो बेद कतेवों के प्रमान देते हुए तार्तम के माध्यम से जितने वी विश्यों की खुलासा करना, यह उनकी चर्चा की विशय बस्तु है, तो इस तरह से धाम-धनिके द्वारा सुंदर भावशे चर्चा हो रही है, अद्दुयत परंधाम का रस्प्रेम, बरसात की रूप में यहा पर प्रस्थूत हो रहा है, तो इस समय में चर्चा को स्रवन करने वाले, अलग- तो यहां कहते हैं ये 25 की बात बड़ी जीना नजर लाहोत पर सो हिसाब में ना आव ही कोहों शैयों की खातर देखिये 25 पक्षे परम्धाम का बर्न जो है ना ये 25 पक्षे परम्धाम का बर्न सब्द में लाई नहीं सकते हैं सब्द में लाकर के संख्या में लाकर के बर्न करना संभवी नहीं है फिर भी कहते हैं कौहों सैयों की खातर सैयों के वास्ते उस बिशुमार सब्दातीत परम्धाम को भी सब्द में लाकर के बर्रन करना है तो इस तरह से वो बिशुमार परम्धाम को भी हम आत्माओं के रिदय में वो परम्धाम का सुख का अनुभाव कराने के लिए धामदनी प्रणिनात जे उसको सब्द में ला करके बर्रन कर रहे हैं इसलिए बाणी में कहते हैं न अर्स मता अपार है दिल में ना आवे बिना सुमार ताथे लेओं बिच हिसाब के जो रूह करे बिचार परमधाम की मताहा परमधाम का जो खजना है वहां की जो बैवब है परमधाम का बर्नल अपार है उसका कोई पारवार ही नहीं अर्समता अपार है दिल में ना आवे बिना सुमार वो अपार परमधाम को अपार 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 करते रहे और हिसाब में लाकर के बर्नल ना करे तो आत्माओं के रिदाय में वो परमधाम का क पुर्ष जहलक ऊत्रेगा ही नहीं अनुभव होता ही नहीं। इसले कहते हैं दिल में ना आवे बिना सुमार। उसको हिसाब में, CBD में लाए बिना आत्माओं की रिञेद्धयमें वो परम्धाम ऊतरता ही नहीं। ताथेलियों बिच हिसाब के जो रूह करे बिचार। इसले में वो बेशुमार परम्धाम को भी शुमार में यानि कि हिसाब में अथवा सब्द में ला करके बर्रन करने जा रहा हो जो रूह करे बिचार जिसम के परम्धाम की जो आत्मा है ब्रह्म सिष्टी है उसको बिचार करके वो परम्धाम को अपने रिदाय में बिराजमान कराएं और उसके प्रतिभाव को प्रकट करें प्रेम को जागरीत कराएं इस तरह से वो बिशुमार परम्धाम को शुमार में लाकर के बर्रन करने के भाव को प्रस्तुत करते हैं तो जैसे प्रणिनाथ जी चर्चा के माध्यम से परम्धाम का बर्रन करते हैं ना तो पच्च उसको सरताल और मानिक पहाड का वर्रण करते हैं। उसके पसट फिर रंग महल के उत्तर दिषा के तरफ पुखराज पहाड की तरह से स्वभाइमान है। पुखराज पहाड का वर्रन करते हैं, वहां से फिर स्री जमनाजी किस तरह से प्रकड हो चली है, जमनाजी के वर्रन करते हैं, फिर उस्री जमनाजी पुखराज जिसे प्रकड होकर कि किस तरह से ढपी होकर कि चली है, फिर किस तरह से आगे खुली हुई है, आगे जाकर कि फ रचानीत होता है भौम कही अद्वयत पचीश पखा में सब है उड़े सुनते द्वयत पच्शीश पक्षे परम्धाम अद्वयत भूमिका इस तरह से बर्न करने से यह संसार का द्वयत अपने आप उड़ जाता है दूर हो जाता है इस तरह से बर्न किया फिर स्री राज और जी ये दोनों जुगल किश्वरा रूहें रहे दरगा में ये तिनों एक सुरूप नौ और श्रीडाज जी श्यामा जी और बारहजार आत्माएं जो अखंड परमधाम में बिराजते हैं ये लिला के लिए अनेक रूप में विस्तार हुए हैं ये वस्तम में अद्वयत भाव और शचरे सव एक हैं इस तरह से वर्रण किया है फिर उसके बार अक्षएर धौम में अक्षएर रव्र nap इंद्व रहते हैं उंगे आननद सक्थी लक्षमीजी न lat Costa करने की लिए गए और अक्षेर कि जू बाल निला स्वतह प्रकृति में किस तरह से खेल बनते और मीड़ते हैं फिर आज के दिन हम आत्माई और अक्षेर की वीच में एक आपस में देखा देख हुआ तो अब फिर ये खेल मागने का प्रसंग खेल देखने का प्रसंग किस तरह से हुआ इस विशय में भी ढामदनी शोरुप प्राणिनाथ जी चरशा के माद्दिम से खुलासा करते हैं तो यहां कहां ताब रुहों के दिल उपज्या हम खेल देखें भगवान मांगे आज राज पे हमें कब होए पहचाना आज के दिन ही धामदनी के साथ में हमने ये खेल को मागा तो फिर हम आत्माओं को दिखाने के वास्ते धनी ने ये खेल का विस्तार किया तो खेल के वीच में फिर हम आत्माओं सर्व प्रथम ब्रज मंडल में आए तो पहले आए ब्रज में रहे अग्यारे बरस बाउन दिन ता पिछे पहुंचे ब्रिंदाबन में एक रात रोशन फिर ब्रज मंडल के लिला रास मं महमसाहेव किस तरह से आए और उन्होंने कुरान गरंथ दौर्थे किस तरह से वह परम्ढाम की बातों को सब्द में जाहर करके क्यामत के दिन का निशानी लिख करके रखा इस बात को यहां पर खुलासा करते हैं फिर रसुल महमद साहिब के भविशे बाणी के हिसाब से आखर के समय में अस्त्राफ फिल के द्वारा सुर्फ होगने का अर्थ क्या है तो जाग्रेद बुद्धी का सुरुफ सद्गुरु सुरुफ में प्राणिनात जी सुरुफ में आकर के किस तरसे ये सुरुफ का जा रहा है ये तार्तम बान के माध्यम से ही फिर स्री राज जी श्याम जी के सातों सिनगार का बर्न किस तरसे हो रहा है इसको भी प्राणिनात जी चरचा के माध्यम से स्रवन कराते हैं सातों सुरुप श सब दाया यह साथ सिंगार का भाव है तो साथ सिंगार में परम्धाम के अंदर रज्जी और श्यामा जी का पांच सिंगार है जो सागर ग्रंथ में चौंथा सागर जुगल सुर्व का सिंगार का सागर में बर्रन हुआ जिसमें परम्धाम में स्रिडाज जी के तीन सिंगार अस्त्र प्रहर के लिला में होती है सुबह प्रथम प्रहर के समय में तिस्त्री भौम के देहलान में एक सिंगार और तीन बजे के समय मतलब तिस्त्री प्रहर के अंतिम चौंथी प्रहर के शुरुवात के समय में तिस्त्री भौम में स्री राज्य का सिंगार यह दूसरा तो ये तीनों सिन्गार का भाव शागर गंठा में तीने बाहर स्री राज्यका सिंगार का बर्रन हुआ तू ये तीन सिन्गार है ऐ फिर श्यामैजी महराण्य के शिंगार अश्टवण local लिला में दो वार शिंगार लिला होती है प्राथम प्रहर के समय में तिस्त्री भौम के आस्मानी रंग के मंदिर में एक सिंगार और संध्या के समय में जो जिरना के पसात वो जो दुसरी सिंगार है ये दो सिंगार सागर ग्रंथ में स्यामा जी के सिंगार दो बार सिंगार बर्रन हुआ है तो ये सागर ग्रंथ में राज जी का तीन सिंगार, श्यामा जी का दो सिंगार, पांच सिंगार हुआ, और राश ग्रंथ में स्री राज जी का सिंगार और स्री ठकुरानी जी का सिंगार करके राधा स्री कृष्ण जी की सिंगार का बर्न हुआ, तो सागर ग्रंथ का पांच स सुन्दर साथ के रिदय को प्रकासित करते हैं तो इस तरह से यह सारी बातें चर्चा से जाहर होती जा रही है तो परमधाम की बर्नन स्री राज जी की शुरुव शिंगार का बर्नन इन सारी विश्व में चर्चा करते करते नौ बजे से बार बजे तक का समय पूरी होती है और जब जब धामधनी इस तरह से चर्चा करते हैं न देन के समय में भी नौ बजे से सबा ग्यार बजे तक चर्चा होई और रात्री के समय में ये नौ बजे से बार बजे तक चर्चा होती जा रही है तो चर्चा चलते चलते बीच बीच में ही ऐसे ही रजी महराज के आवेश सक्ति के द्वारा बाणी की चौपाई भी प्रस्थूटीत होती जा रही है तो ये जब बाणी अवत्रन होती है तो सुन्दर साथ अब वो चर्चा सुनने के लिए जब बैठते हैं तो किस समय में धनी के द्वारा अलोखिक बाणी अवत्रन हो जाए तो बाणी को लिखने के लिए विल्कुल कलम कागज मशी को श्याई को लेकर के बैठते हैं जब धनी के मुखार विंद से बाणी की चौपाई प्रस्थूटीत होने लगते हैं तो फिर वो बाणी को लिखने लगते हैं इस तरह से बार बज़े का समय तक चरचा होती है अब 12 वजी से आगे का समय पउडावनी का समय है तो अब 12 वजी धामधनी सो रुप प्राडीनात जी को पॉडावनी सेवा के लिए सुन्दर साथ फिर उदर सुक शेज्ज्ञा तयार करने के लिए चले जाते हैं और और सुक्षेज्य तैयार करने के पसाद जैसे ही 12 बजे का समय हुआ अब धामधनी स्री प्राणिनात जी को पौड़ने के लिए अर्जी करते हैं परंतो कवी-कवी ये चर्चा के रस में श्वैम धामधनी ऐसे मगन होकर के डूब जाते हैं चर्चा करते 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 ये ज हठी प्रहर का समय नौ से बार का समय तो पूरी हुई सातों प्रहर का समय बार से तीन बजे का समय है न ये समय भी चर्चा में ही निकल जाता है जब धनी जी ऐसे रस में मगन होकर के चर्चा में डूब जाते हैं तो सुन्दर साथ भी मगन होकर के चर्चा सुनते रहते हैं उसमें कोई तो अब उठकर के चले जाते हैं जो जीव स्रिष्टी के हैं वो पहले उठकर के चले जाते हैं इस्वरी स्रिष्टी दर्जा के जो है वो बीज-बीज में अपने अपने समय में उठकर के चले जाते हैं और ब्रह्म स्रिष्टी में भी विशेश विशेश जो सु परणतों बारवजे के समय में ही पौड़ावनी लिला होती है ऐसा कोई निश्चा नहीं है इसलिए यहां अब छटी प्रहर की लिला पूरी होने के पस्ताद और सातों प्रहर की लिला को यहां लालदा जी महराज बर्नन करते हैं तो सुंदर शाह तो अपने तरफ से धनी को शुक्सेज्या सजा करके शेवा के लिए हाजिर होते हैं परणतों अब चर्चा पूरी करके शुक्सेज्या में बिराजमान हो और पौड़े अधवा चर्चा के रस में डूव जाए ये तो धनी की अपनी लिला है तो अब धाम धनी की सिवा के लिए सुन्दर साथ किस तरह से शुक सेज्या को सजाते हैं तो सात्वी प्रहर की लिला को प्रारंब करते हुए कहते हैं इन समे सेज समारत नारायन द्वारिका दास गंगा दास परमानंद और सेज समारत खास नारायन दास द्वारिका दास गंगा दास परमानंद ये सुन्दर साथ धनी के सेज्या को सजाते हैं और सुन्दर सेज्या का वर्नन किया है सिराने गाल मशूरे कहां लग कहुं बनाए चारों डाडे नूर के उपर छत्री गिरदवाए यह तो कल हम प्रथम प्रहर की लिला के प्रसंगा में भी यह जो शेज्या का वर्नन का प्रसंग वर्नन कर रहे थे तो इस तरह से शुन्दर ढंग से शेज्या को सजाते हैं और इसका भी वर्नन किया है अब धामदनी श्रीडाज जी महराज जैसे कि कहा कभी तो चर्चा के रस में ऐसे डुब जाते हैं समय निकला हुआ पताई नहीं चलता है तीन बज जाता है और कभी कभी बारवजे के समय में चर्चा पूरी करते हैं तो अब शुन्दर साथ प्राणिनात जी को पौड़ने के लिए अरजी करते हैं परन्तो प्राणिनात जी अब वहाँ से उठने के बाद रात्री के बारवजे के समय के पसाद में मानिक के घर में चले जाते हैं स्रीराज उठत है इन समय पधारत घर मानिका हाथ पकड़ उठावत गंगादास बुझरक धामदनी जब वहाँ से उठते हैं तो गंगादास प्रणिनात जी के हाथ पकड़ करके उठते हैं वहां से फिर मानिक दास के घर में चले जाते हैं जब धाम देनी वहां से मानिक दास के घर के तरफ चले जाते हैं तो फिर सुन्दर साथ पाउड़ा बिछाने वाले पाउड़ा बिछा रहे हैं चमर डोलाने वाले चमर डोला रहे हैं सब अपने अपने सेवा में उपस्तित ह फिर उसके बाद फिर लौड करके आते हैं और अपनी शुक सेज्या में विराजते हैं। वीज़ी बात करें राजवला दिखाया हमें खेला गोदावडरि नाम कि शुद्रसाथ dharm धनी नाम की पहुत अच्छा खेल दिखाया neu इस तर से बहुत प्रेम से यह बातें करते हुए कर रहे हैं बात इसे भिस्राम करते फिर प्राणिनाथ जी बैजु महारानी जिनभार की वहां की जो भी बातों वो सुनाते हैं तो बहुत प्रेम और भाव के साथ में उस बचन को भी स्रवन करते हैं आब धामदनी स्त्री प्राणिनाथ जी पलंग के उपर पावड़े हुए हैं श्रीराज पौडे पलंग पर शब को कहे प्रणाम गावन वाली आईयां अडाई प्रहर गई जाना तो धाम धनी सब को प्रणाम करते हुए पलंग के उपर पौड रहे हैं चुंदर साथ भी धनी को प्रणाम करके वो बिश्राम करने के लिए जाने वाले चले गए आव रात्री के समय में पौडावने के समय में वह जो बाणी गायन करने के वारी वाले जो सुन्दर साथ है वह लोग उपस्तित होते हैं और बाणी गायन करने लगते हैं तो इस तरह से चलते चलते फिर अडाई प्रहर गई जाम अडाई प्रहर रात्री बेतित हो गया मतलब दो प्रहर बार बज़े तक में पुरा हुआ रात्री का फिर अडाई प्रहर मतलब ये साथवी प्रहर अथवा रात्री के तिसरी प्रहर का भी चार घड़ी समय बेतित तो उसे वेज में फिर इस तरफ सुन्दर साथ जी कई जने कुरान हदिशा ग्रंथ को ले करके बाणी खोल करके उसके अर्थ करना उसकी चिंतन करना इस तरह से सुन्दर साथ बैठे हुए हैं तो इस समय में लालदाजी महराज के सब दास जे और गोकुल दास जे ये विशेश विशेश सुन्दर साथ वहां पर अद्देन करते हैं चिंतन करते हैं तो इस तरह से ये लोग भी आणन्द में मगन हैं फिर बाद में धामदनी श्री प्राणिनात जी पुछते हैं कौन-कौन बैठे हैं अभी तक ये चर्चा में तो फिर सुन्दर साथ जी जो जो भी वहां पर बैठे थे वहां उन लोगों के वो नाम बताते हैं और उस समय में वहां चर्चा में कभी-कभी 10 जने कभी-कभी 20 जने कभी 30 कभी 40 कभी 50 60 तक रहते थे तो अंतीम समय तक ये चर्चा में सुन्दर साथ लगे हुए हैं अब धाम दनीश्री प्राणिनात जी पलंग में पौड़े पौड़े वहाँ पर सुन्दर साथ जो चर्चा कर रहे हैं उसको स्रवन करते रहते हैं इसी तरह से समय निकल निकलते ये साथवी प्रहर का समय भी बीत जाता है अब तीन बजे का समय हुआ अब आठवी प्रहर का समय प्रारंब हुआ अब आगे लाल्दाशी महराज फिर आठवी प्रहर की लिला बर्लन प्रारंब करते हैं अब कहों पहर आठमा स्री राज पौड़े पलंग पर बा अब सुन्दर साथ बाणी गायन करने वाले बाणी गायन कर रहे हैं अद्यान करने वाले और उसका अर्थ करने वाले चर्चा करने वाले चर्चा कर रहे हैं बारी वाले गावत फिरती चौकी पर जिनकी आये सो गाव ही रसना मिठी कर जिन जिनकी बारी आते हैं वोई लोग आकर के यहां बाणी गायन करते हैं और ये बाणी जो भी गायन कर रहे हैं तो ये बाणी की संदर्व में कहते हैं इना बाणी से होता है नजर पड़े बेच बख्का ये रसना श्यामा जी की पिलावत रस रब्ब का ये बाणी को गायन करने से चिंतन करने से अखंड परमधा में आत्मा द्रिश्टी पहुंच जाती है और ये बाणी स्यामजी के रसना के द्वारा जाहिर हुआ बाणी है और रब परमात्मा ने अपने आत्माओं को ये बाणी रुपी रस को इस तरह से पान करा रहे हैं तो इस तरह ये सारी बाणी की भाव को यहां जाहर करते हैं और यहां पर लाल लही महाराज ने इस बाणी को अध्यन करने से ये बाणी को गायन करने से क्या फाइदा है इस विशय में भी यहां खुलासा करते हैं इन बाणी की बरकते सब दफे होत बलाए सदा सैतान कापत मिने पैठ न स के ताएं ये बाणी के बरकत से बिविन्न प्रकार की जो दुख कश्ट जोवी है वो सब दूर हो जाता है शैतानी बृति रिदय के अंदर रह नहीं सकता है साब दूर हो जाता है रिदय में अखंड सुख अनुभाव होने लगते हैं इस तरह से बढ़नी की महिमा है यहां ज करते हैं तो धामदनी श्री प्राणिनाथ जी पलंग में ऐसे लेटे लेटे उसको स्रवन करते हैं नीद ना आवे नैनाक में नीद नहीं है इस तरह से जब सुन्दर साथ जी वहां पर बाणी को अध्यन करते हैं वो कुरान हदिशों के सब्दों को पढ़ते हैं तो कोई अध्यन करते समय पढ़ते समया न इक शब्दवी अगर उल्टा पुल्टा हुआ तो धामदनी जी कहते हैं क्यों सब्द को भूल कर रहे हो तो यह तो यह यह आगे पीछे क्यों कहां क्यों गए हरफ भूला चूप रहे अर्ज़ करे कहे हमें न आया सुला धामदनी शुनर साथ के एक एक सब्द कुछ रवन कर रहे हैं जब इस तरह से धनी जी कहते हैं तो सुन्दर साथ सुपचाफ से रहते हैं फिर कुछ से बाद में कहते हैं हमारी शे भूल हो गया इस तरह से जाहर करते हैं तो इस तरह से निरंतर चर्चा करना वाणी गाइन करना चलते चलते य आठोई प्रहर का समय का भी चार घड़ी का समय बेतित हुआ अब बांकी चार घड़ी का समय है कहने का अर्था रात्री के साड़े चार बजे का समय हुआ अब इतने समय बेतने के बाद प्रारंब होती है बृत्ती वर्नन का समय अब परमधाम का जो वर्नन है न बृत्ति 25 वक्षे परमधाम जो चर्चनी का प्रसंग है ये वर्नन करने का प्रसंग आता है तो यहाँ पर लालदाजी महराज कहते हैं यो करते इन भात से बांकी रात रही घडी चार आया समय बिरत का घिरो उठने का करे बिचार इस तरह से अब सुन्दर साथ जी चार घडी समय बांकी रहते समय बृत्ति का बर्नन करने का समय होता है अब परमधाम का बर्नन को प्रारंब करते हैं इस तरह से ये सुन्दर लिला बर्नन होती जा रही है तो प्यारे सुन्दर साथ जी आज का हमारा समय पुरा हुआ है आज के प्रस प्रसंग के उपर चर्चा किया अब कल के प्रसंग में ये आठोई प्रहर के चार घड़ी समया बांकी रहता है जब अब ये बृत्ति का बर्ण किस तरह से करते हैं इस प्रसंग के द्वारा परमधाम 25 पक्षे का सारामस बर्णन जो महमति प्राणिनाथ जी ने परिक्रमा ग अक्षे में स्वैम प्राणिनाथ जी परमधाम का वर्रण करके सुन्दर साथ को परमधाम की प्रति भाव को प्रकड कराते थे लालदाशी महराज ने इसी व्रित्ति का बर्रण यहां पर साराम सुरूब में कराये हैं इस भाव के उपर हम चर्चा स्त्रवन करेंगे तो आ आगे पिछे क्यों कहा आगे पिछे क्यों क्या क्यों गए हर्फ भूला चूप रहे अरज करें चूप रहें अरज करें कहे हमें ना आया सूल बलू स्री कृष्ण कनहिया लाल की सत्गुरु महराज की स्री प्राणनात्य प्यारी की महराणी बाई जुराज की महराज चत्र साल की स्वामी स्री लाल दास्जी महराज की हिनो पूरि धाम की समस्त सुन्दर साथ की प्रणा